बॉलीवुड इंडस्ट्री के दिग्गज अभिनेता Shakti Kapoor को तो आप सभी लोग जानते होंगे, लेकिन क्या आप Shakti Kapoor के बेटे Siddhanth Kapoor को जानते हैं? Siddhanth Kapoor ने कई बड़ी फिल्मों में काम कर अपनी पहचान बनाई है, पर एक्टर पर इस बार संगीन आरोप लगाया गया है। एक्टर के ऊपर ड्रग्स लेने का गंभीर आरोप लगा है। पूरे मामले को जानने के लिए हमारी वीडियो में अंत तक बने रहिए। हमारी रिपोर्ट के अनुसार रविवार रात Siddhanth Kapoor को एक party में कथित तौर पर ड्रग्स का सेवन करते पाए जाने के बाद उन्हें बेंगलुरु में हिरासत में ले लिया गया है। पुलिस ने कथित तौर पर टिप मिलने के बाद उस party में छापा मारा था। Party में मौजूद कई संदिग्ध लोगों के सैंपल जांच के लिए भेजे गए थे। इस मामले में Siddhanth Kapoor का सैंपल बाकी छह लोगों के साथ ड्रग्स के लिए पॉजिटिव आया है। रिपोर्ट्स में बताया गया है कि Siddhanth Kapoor इस समय पुलिस की हिरासत में है। हालांकि अभी ज्यादा डिटेल सामने नहीं आई है। सुनने में आ रहा है कि ड्रग्स मामले में Siddharth का नाम आने के बाद उनकी मुश्किलें बढ़ती दिखाई दे रही हैं। बता दें, Siddhanth Kapoor ने भागम भाग, चुप छुप के और भूल भुलैया जैसी फिल्मों में बतौर सहायक निर्देशक काम किया है, जबकि उन्होंने जज्बा, हसीना पारकर और चेहरे जैसी बॉलीवुड फिल्मों में अहम किरदार निभाया है। ड्रग्स मामले में shraddha kapoor के भाई Siddhanth Kapoor का नाम आने से पहले हाल में ही शाहरुख खान के बेटे Aryan Khan को नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने क्लीन चिट दे दी थी। उन्हें पिछले साल एक क्रूज ड्रग्स बस्ट मामले में गिरफ्तार किया गया था। Aryan Khan ने पिछले साल लगभग एक महीना जेल में बिताया था और बाद में उन्हें जमानत पर रिहा कर दिया गया। मामले में एनसीबी की चार्जशीट में Aryan Khan के खिलाफ केस को पर्याप्त सबूतों के अभाव का हवाला देते हुए खारिज कर दिया गया था। तो दोस्तों, आपकी Siddhanth Kapoor के ड्रग्स मामले में क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और बॉलीवुड इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसी ही चटपटी खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।